हेलो मेरे प्यारे गार्डनर दोस्तों, कैसे आप सब लोग। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि हमारे प्लांट्स क्यों मर जाते हैं, why our plants die. तो वीडियो अंत तक देखना ज़रूर, बहुत अच्छी होने वाली है वीडियो। और चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा देना। चलो हम वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे बड़ा क्वेश्चन तो है why our plants die, हमारे प्लांट्स क्यों मरते हैं? तो हमारे प्लांट्स सबसे पहले तो आ, हमारे बहुत सारे कारण हो सकते हैं प्लांट्स मरने का। तो उसके बहुत कारण हो सकते हैं कि आपके प्लांट्स पे वो डिपेंड करता है। वैसे कोई कोई सीजनल में ऐसे मर जाते हैं प्लांट्स, नहीं तो और होता है कि वो कभी सूख जाते हैं, फंगस लगता है, डिसीज़ लगता है। तो इस वीडियो में मैं आपको कारण बताने वाला हूँ कि आपके प्लांट क्यों मरते हैं और सॉल्यूशंस भी बताऊँगा, उसको आपको क्या अवॉइड करना चाहिए और मिट्टी में आपको क्या ऐड करना चाहिए ताकि आपका प्लांट सालों साल हरा भरा रहे और वो फ्लावरिंग फ्रूटिंग करता रहे। अब हम देखते हैं सबसे पहला कारण। सबसे पहला कारण है ओवर वाटरिंग। देखिए, ऐसी ओवर वाटरिंग करेंगे तो प्लांट्स गल जा उसके रूट्स गल जाते हैं और प्लांट हमारा मर जाता है। तो ओवर वाटरिंग तो मैंने बहुत पहले भी अपने वीडियोस में बताया है आपको कि ओवर वाटरिंग से हमारा प्लांट मरता है। देखिए अब ये देखिए, आप देख सकते हैं रूट्स गल जाते हैं इस तरह ओवर वाटरिंग जब करते हैं। तो जब आप ओवर वाटरिंग करते हैं तब भी आपका प्लांट इस तरह मर जाता है। देखिए ऐसे सूख जाता है, नीचे से उसकी रूट्स गल जाती है। तो ये ओवर वाटरिंग होता है कि ओवर वाटरिंग से भी मर सकता है आपका प्लांट। तो ये फर्स्ट कारण है। तो अब इसे अवॉइड कैसे किया जाए? गर्मियों में तो अगर आप थोड़ा सा भी ओवर वाटरिंग कर देते तो इतना इतनी ज़्यादा हीट होती है कि वो सब आपका जो भी मॉइस्चर होता है वो जल्दी उसके पानी एब्जॉर्ब हो जा मतलब ऊपर इवॉपरेट हो जाता है। तो फिर आपको गर्मियों में वाटरिंग की तो भी चलते हैं, पर अगर आप ठंडियों में उसे थोड़ा कम मतलब ज़्यादा पानी दे देंगे तो फिर आपके प्लांट को उससे हार्म हो सकता है और आपका प्लांट मर जाता है। तो उसका कारण है ओवर वाटरिंग। तो आप सर्दियों में ओवर वाटरिंग को अवॉइड कीजिए। कि जैसे अब जैसे आपको उंगली दे डाल के देख सकते हैं, अगर आपको मिट्टी में अगर मॉइस्चर लगे मतलब है प्रेजेंट तो फिर आप पानी बिल्कुल मत डालिए। अगर आपको लगता है कि ऊपर का भी एरिया ड्राई है और अंदर भी आपको ड्राई लग रहा है, और अगर आपको पत्ते पर अगर आपको ऐसे पत्ते अगर नीचे दिखे तो आप फिर समझ सकते हैं कि उसे पानी की कमी है, तो फिर आप उसे वाटर दे सकते हैं। अगर ऐसे पत्ते हो गए, उसका दूसरा भी कारण मैं आपको सामने बताऊंगा। पर अगर नीचे वाटर कम होगा मिट्टी में तो फिर ये ऐसा भी सिम्टम वो दिखाता है कि प्लांट्स की पत्तियां नीचे होते हैं, मतलब उसे थोड़ा सा पानी की कमी है। फिर आप उसमें time to time water add कर सकते हैं। जब भी आपको वाटर कम लगता है तो फिर आप उसमें ऐड कर सकते हैं। नहीं तो दोस्तों इसका सबसे अच्छा ये है मेथड कि आप ऐसे अपनी फिंगर डिप करके देखिए, अगर मिट्टी में आपको ऐसा मॉइस्चर लगता है, मिट्टी में नमी है, तो फिर उसे पानी बिल्कुल मत डालिए। अगर ड्राई है तो तभी पानी डालिए।
तो फिर अब दूसरा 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 कारण है कि आपका प्लांट क्यों मरता है, तो उसका दूसरा कारण है कि ओवर फर्टिलाइजिंग। जब आप ओवर फर्टिलाइज कर देते हैं अपने प्लांट्स को, मतलब खाद ज़्यादा डाल देते कौन सी भी कंपोस्ट, तो फिर आपका प्लांट मर जाता है। तो उसका सबसे अच्छा रेशो क्या है जो आप अपने प्लांट को प्रिवेंट कर सकते हैं फंगस वगैरह नहीं तो इस ओवर फर्टिलाइजेशन से। तो अगर आप केमिकल फर्टिलाइज़र ज़्यादा डालते हैं तो भी आपका प्लांट मरता है, और अगर आप ऑर्गेनिक भी ज़्यादा डाल देते हैं उस प्लांट को तो भी वो मरता है। तो ऑर्गेनिक भी आप कम डालना चाहिए आपको, जैसे पंद्रह दिन में से गोबर खाद दो मुट्ठी नहीं तो एक मुट्ठी पॉट पॉट पे डिपेंड, उतने आप डाल सकते हैं खाद, गोबर खाद, और उतनी आपको डालनी चाहिए। और वर्मी कंपोस्ट का भी वैसे ही आपको दो मुट्ठी वगैरह जितना आपका प्लांट है, प्लांट के साइज़ के हिसाब से आपको उतना महीने से डालना चाहिए उसे। और ज़्यादा अगर आप देते उसको फर्टिलाइज़र बहुत ज़्यादा दे देते कि ग्रोथ बढ़ जाएगी, पर उसका उल्टा होता है, आपका प्लांट मर जाता है ग्रोथ करने की जगह। तो फिर सबसे अच्छा है कि आप पंद्रह पंद्रह दिन में से ही अपना फर्टिलाइज़र डालिए। और केमिकल फर्टिलाइज़र तो बिल्कुल आपको कम डालना चाहिए, मतलब एक महीने में से ही डालिए, मैं अगर आप यूज़ करते होंगे तो फिर आपका प्लांट हेल्दी रहेगा। और आपको उसके लिए अच्छा काउडंग कंपोस्ट वगैरह अगर आप घर पे बनाएंगे तो उसके इससे इतना फ़र्क नहीं पड़ता है, वो कोई कोई कंपनीज के इसमें थोड़ा आ जाता है उनका मैन्युफैक्चरिंग में। तो फिर अगर आप घर पे बनाना चाहते हैं तो आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगी ऊपर के आई बटन पे, वहाँ पे आप जाकर इस वीडियो के बाद उसे भी देख सकते हैं कि काउडंग कंपोस्ट कैसे बनते हैं। और वर्मी कंपोस्ट की भी मैं दे दूँगा कि वर्मी कंपोस्ट भी कैसे बनाया जाता है घर पर। और एप्सम सॉल्ट भी आप यूज़ कर सकते हैं, एप्सम सॉल्ट भी बहुत अच्छी होती है, मैग्नीशियम सल्फेट हमारे प्लांट्स के लिए, तो वो अगर आप डालेंगे तो भी आपका प्लांट हेल्दी रहेगा। हमने देखा सेकंड कारण, अब हमारा तीसरा कारण है। तीसरा कारण इंसेक्ट और पेट्स पेस्ट पेस्ट अटैक्स जब होते हैं तभी भी हमारा प्लांट्स मर मर जाते हैं। प्लांट्स हमारे इंसेक्ट से भी बहुत मरता है, चींटियाँ वगैरह लगती है और इंसेक्ट मिलीबग्स वगैरह के अटैक होते हैं। तो उससे बचने के लिए आप neem khali का स्प्रे कर सकते हैं, नहीं तो ऑर्गेनिक भी बहुत आ जाते हैं नीम ऑयल वगैरह, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूँगा, ताकि आप फिर वो नीम ऑयल की वैल्यू आप देख सकते हैं। थोड़ा सा एक चम्मच ही आपको डालना होता है एक लीटर में, आधा चम्मच, और आधा चम्मच ही डाल के आपको फिर वो स्प्रे करना होता है प्लांट्स पे, जिससे आपके पे, पेस्ट नहीं लगेंगे प्लांट को, कोई भी मिनी बग कीड़ा वगैरह नहीं लगेगा प्लांट को। और चींटियाँ लगते हैं तो चींटियाँ पे भी मैंने पहले ही बना के रखा है कि चींटियाँ वगैरह लगते हैं तो क्या करना चाहिए। चींटियाँ लगते हैं तो बोरैक्स पाउडर थोड़ा सा स्प्रे स्प्रे कर सकते हैं, नहीं तो इस तरह स्प्रिंकल कर सकते हैं मिट्टी मिट्टी पे। अगर चींटियाँ नहीं लगती होगी तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं, नहीं तो सिंपली आप हल्दी, नहीं तो अपना ये आ, लाल मिर्च की जो आ, लाल मिर्च पाउडर भी आप स्प्रिंकल कर सकते हैं। तो वो इंसेक्ट से होता क्या है, जब मिनी बग हमारे plant पे से लग जाता है तो मिनी बग क्या करता है, वो सब शुगर लेता है। और चींटियाँ जो आती है वो क्यों लगती है, क्योंकि उनका दोनों का रिलेशनशिप होता है। वो क्या करते हैं, चींटियाँ उस पर लगती है और मिनी बग से शुगर लेती है, जाके वो हमारे plant की पूरी शुगर और न्यूट्रिएंट्स, शुगर ही नहीं सिर्फ फ्रूट्स वाले plant में होते हैं, वो न्यूट्रिशन भी ले लेती है पूरे मिली बग्स। और मिलीबग्स पूरे न्यूट्रिशन plant के लेने के बाद plant के पास कोई न्यूट्रिशन नहीं बचता है, इसलिए फिर हमारा plant वो चींटियों के आ, मतलब इंसेक्ट्स के कारण हमारे plant मर जाता है। तो ये था तीसरा कारण। अब चौथा कारण है फंगस और root rot. जैसे मैंने आपको बताया root rot मतलब वो ओवर वाटरिंग से भी होता है, और root rot में ऐसा कोई भी स्पेशली कीड़ा भी लग जाता है, इसलिए फंजीसाइड आपको मिट्टी में भी ऐड करना चाहिए। नहीं तो आप जब भी plant पे नीम ऑयल वगैरह का कोई neem khali का स्प्रे करते हैं तो आपको मिट्टी में भी थोड़ा सा ऊपर से रूट के पास स्प्रेइंग कर देनी चाहिए, जिससे कि आपके plant को root rot नहीं लगता है। और दोस्तों ये जो होता है हमारा फंगस, फंगस के प्रॉब्लम से neem khali यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो बहुत केमिकल फंजीसाइड भी आते हैं, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। पर organic fungicide की भी मैं लिंक आपको अच्छी organic fungicide की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से परचेस कर सकते हैं। और वो ऑर्गेनिक जो होगा वो आप मिट्टी में भी ऐड कर सकते हैं और उसके पत्तों पे भी स्प्रे कर सकते हैं, और नीम ऑयल की भी दे दूंगा। अब ये था चौथा कारण। अब पांचवा कारण क्या है? पांचवा कारण है रिपोर्टिंग शॉप, या उसको जब आप रिपोर्ट करते हैं उसका शौक लगता है plant को रिपोर्ट करने पे। जैसे आप नर्सरी से आते हैं डायरेक्ट रिपोर्ट करते हैं तो ऐसा नहीं करना चाहिए। नर्सरी के आने के बाद आपको दो चार दिन उसे सेटल करना चाहिए शेड में, और फिर उसके बाद आपके plant को आपको लगाना चाहिए मिट्टी में। रिपोर्टिंग शॉक नर्सरी का नहीं, आपके घर पे भी कोई भी plant आप किसी भी छोटे पॉट से निकालते हैं, नहीं तो बड़े पॉट में ट्रांसफ़र करते तभी भी लगना चाहिए। आपको केयरफुली बस रूट्स निकालने हैं आराम से उसका पूरा इसके साथ। फिर उस देखिए इस तरह समझिए मिट्टी का बॉल निकल आता है तो उसे बस आपको पानी में इस तरह रख देना है, और जैसे उसकी रूट्स की आ, मिट्टी जो लगी होगी वो सारी रूट्स की मिट्टी निकल जाएगी। फिर आपका जो ये plant है वो आप डायरेक्ट फिर अच्छे से उसकी रूट बीच में रखिए और चारों तरफ से आपकी पॉटिंग मिक्स भर दीजिए और फिर उसे आराम से लगा दीजिए। ये करने से फिर आपके plant को रिपोर्टिंग शॉट नहीं लगेगा। तो ये पांचवा कारण था कि हमारा plant क्यों मरता है। तो अब छठवां कारण है जब आप प्रूनिंग करते हैं तो प्रूनिंग करने के बाद भी हमारा plant मरता है। तो बहुत से यहाँ क्या होता है कि कोई वहाँ फंगस वगैरह का इतना प्रॉब्लम नहीं रहता है, तो फिर प्रूनिंग करने के बाद भी उनके plant को कुछ नहीं होता है, उनका plant चल जाता है। पर अगर हम प्रूनिंग करने के बाद अच्छे से उस पर फंजीसाइड वगैरह नहीं लगाते तो भी वो मर सकता है। पर सबसे बेस्ट कारण है, आ, आपको मैंने पिछले बहुत सारे हमारे पिछले वीडियोस बनाए थे तो उसमें भी मैंने आपको बताया था कि आपको बस इस तरह थोड़ी सी मिट्टी लेनी होती है और plant के ऊपर इस तरह लगा देनी होती है, इस तरह मिट्टी का बॉल बना के, और ये आपको इस तरह थोड़े दिन रहता है फिर आपके plant पे।
और जब यहाँ से साइड ब्रांचेस निकल आती है तो फिर ये जो मिट्टी होती है फिर ये आराम से नीचे आप जब भी पानी डालते हो निकल जाती है और फिर यहाँ से साइड ब्रांचिंग होती है। तो फिर ये प्रूनिंग करने के बाद आपको करना चाहिए, नहीं तो हल्दी वगैरह भी लगा सकते हैं फंजीसाइड, वो भी हल्दी में भी बहुत अच्छे बैक्टीरियल गुण होते हैं जिससे वो बच जाते हैं एंटीबैक्टीरियल। तो फिर आप हल्दी भी उस पर लगाएंगे तो आपका प्लांट फंगस से सेव रहेगा, आपले आपके प्लांट को कुछ नहीं होगा। तो ये था प्रूनिंग से भी हमारे प्लांट को आ, हमारे प्रूनिंग से भी हमारे प्लांट को आ, ये हमारा प्लांट मर जाता है। तो उससे होता क्या है, प्रूनिंग जब आप कुछ नहीं लगाते तो कभी कभी तो बच जाता है वो, पर एक आध वक्त क्या होता है अगर फंगस नहीं तो कोई कीड़ा आ जाता है, नहीं तो सिंपली उस पर बहुत ज़्यादा ये पानी वगैरह फंगस होता है तो वो सीधा अंदर जाता है। और फिर ये जो होता है आपका पूरी स्टेम्प, वो पूरी स्टेम्प पहले तो पत्ते पूरे गिर जाते हैं और पूरी जो स्टेम्प होती है आपकी वो पूरी सूख जाती है। तो वो जो ऊपर की फंगस होती है वो प्रूनिंग के वजह से भी हो सकता है आपका प्लांट मर जाता है। अब सातवां कारण है, सातवां कारण है लेस वाटरिंग। अगर गर्मियों के दिन है तो आप बहुत कम पानी डालते होंगे आपके प्लांट को। देखिए ये सूख गया है पूरा, देखिए मिट्टी कितनी सूखी है, कुछ भी मॉइस्चर नहीं इस मिट्टी में, तो इसलिए ये जो है ये पानी कम देने के वजह से ये प्लांट मर गया है। तो पानी कम देने से भी हमारा प्लांट मर जाता है। तो आपको पानी भी रेगुलर चेक करना चाहिए, वही उंगली से वो मेथड, अगर मॉइस्चर कम लगे तो फिर आप ऊपर से आपको ज़रूर पानी डालना चाहिए, नहीं तो ओवर वाटरिंग से भी आपका प्लांट मर जाता है, सॉरी लेस वाटरिंग से आपका प्लांट भी मर सकता है। और आप अगर ओवर फर्टिलाइजिंग देखा हमने, पर अगर आप फर्टिलाइज़र ही नहीं डालते अपने प्लांट को, तो अगर आप फर्टिलाइज़र भी नहीं लाते हैं तो आपको केले के छिलके नहीं तो जो भी आप थोड़े सब्जियां करते हैं उसके कंपोस्ट भी बनाना चाहिए। और कंपोस्ट का भी वीडियो है मेरा, वो मैं आई बटन पे दे दूंगा कि किस तरह आपको कंपोस्ट बनाना है। नहीं तो आप सिंपली एक ड्रम में कंपोस्ट का मतलब सारा मटेरियल भर सकते हैं, उसमें थोड़ा सा उसके फिफ्टी परसेंट पत्ते मिलाइए, ऊपर से मिट्टी डाल दीजिए, थोड़ा गोबर भी मिक्स कीजिए और अच्छे से उसको पानी देके पंद्रह से बीस दिन, नहीं तो एक महीना, नहीं तो अगर आपके पास टाइम है तो उसे अच्छे से सड़ने के लिए दो महीना रख दीजिए, वो पूरी अच्छे से डिकम्पोज हो जाएगा। और फिर वो आप जो है वो फर्टिलाइज़र दीजिए। नहीं तो बेस्ट है तो आप केले के छिलके वगैरह होते हैं वो ऊपर से आपको थोड़ा सा इस तरह गड्ढा करके इसमें दबा के फिर आपको थोड़ी सी मिट्टी करके खुरपी करके पानी दे देना चाहिए। इससे भी आपके प्लांट को कभी भी पोषक तत्वों की कमी नहीं होगी और आपका प्लांट लेस फर्टिलाइज्ड करने से भी नहीं मरेगा। तो ये था हमारा सातवां और आठवां कारण। अब हमारा नौवां कारण क्या है, सीजनल। सीजनल ऐसे सीजनल भी आ जाते हैं। देखिए तुलसी का प्लांट है, ये सूखा है, पर देखिए ये नीचे के लीव्स कितने ग्रीन है। तो अब ये तुलसी के प्लांट मरा नहीं है, इसको हुआ क्या है, ये सीजनल में ऐसे पत्तियाँ गिर जाती है, बहुत से प्लांट का आता है सीज़न और वो उनके पत्तियाँ गिर जाते हैं बस। और उनके पत्तियाँ गिरने के बाद उनके थोड़े ही दिन में नए पत्तियाँ आते हैं, तो आपको उसे बिल्कुल रहने देना है ऐसा, वो उग जाता है आराम से। फिर आपको बस उसकी थोड़ी सी प्रूनिंग करना चाहते हैं, प्रूनिंग करना है और फिर आपको ऊपर से उसे कम कम ही पानी देना है और फर्टिलाइज़र भी उसे बहुत कम देना है, जिससे कि फिर आपका वो ऐसा प्लांट हुआ होगा तुलसी वगैरह, नहीं तो कोई दूसरे प्लांट्स, तो फिर वो रिकवर हो जाते हैं।
अब तो हमारा जो दसवां है लास्ट, आपने अभी ये नाइन्थ देखा, अब हमारा जो टेंथ वाला है, तो टेंथ वाला है कि आपको अपने प्लांट के यहाँ पे हमेशा नज़र रखना चाहिए, उसे कीड़ा तो नहीं लगा है, उसमें पानी नहीं है, तो आपके पास टाइम नहीं है तो फिर आप उसे एक एक ना दिन में से कोई तो वीक में से तो भी उसे देख देख लीजिए आपके प्लांट को कि आपके प्लांट को कोई फंगस नहीं तो पेस्ट अटैक, इंसेक्ट्स के अटैक तो नहीं हुए, ताकि आपका प्लांट फिर हमेशा हेल्दी रहेगा। अगर आप ये टिप आजमाते हैं तो आपको हमेशा अपने प्लांट पे वॉच रखनी ही चाहिए। जो भी मैंने अपने वीडियोस बताया आपको, उसकी सबकी लिंक मैं आपको आई बटन पे दे दूंगा, ऊपर आई बटन है उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको जो वीडियो आपको देखना है वो आप देख सकते हैं। और दोस्तों, और जो हमारे ये नीम ऑयल वगैरह मैंने organic fungicide बताया, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा उनकी लिंक, आप फिर ऑनलाइन उसे परचेस कर सकते हैं।
अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। और दोस्तों मेरा आप telegram group ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और मेरा आप आ, उसका बेस्ट डील्स ऑफ गार्डनिंग के भी अभी फेस्टिवल्स चल रहे हैं तो आपके प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे होते हैं वहाँ पे, तो उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वो भी ग्रुप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों thank you for watching.